Hello friends, Delhi Talkies health and fitness में आप सभी का स्वागत है। मैं गीतिका आज आपको बताने वाली हूँ कि बाल जल्दी कैसे बढ़ाएं और बालों का झड़ना कैसे रोकें। देखिए दोस्तों, आप जो खाते हैं उसी से आपके बालों को भी पोषण मिलता है, इसलिए बेहतर डाइट ज़रूरी है। विटामिन, जिंक, सल्फर और रेशेदार भोजन को अपनी डाइट में शामिल करें। साथ ही तकरीबन आठ से दस ग्लास पानी भी ज़रूर पिएं। अगर आप सोच रहे हैं कि कोई ऐसी ट्रिक है जिससे रातों रात आपके बाल लंबे हो जाएंगे तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर है कि बालों की देखभाल के लिए थोड़ी सी मेहनत की जाए तो बाल सामान्य अवस्था से ज़्यादा बढ़ते हैं और स्वस्थ रहते हैं। चलिए जानते हैं कि क्या करें कि बाल जल्दी बढ़ें। बालों की अच्छी ग्रोथ के लिए ज़रूरी है कि हफ्ते में एक बार गुनगुने तेल से सर की मसाज ज़रूर करें। इससे ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है, जो hair growth और स्वस्थ बालों के लिए बेहद ज़रूरी है। और दूसरी बात, बालों में कंघी दिन भर में दो से तीन बार करें। ज़्यादा कंघी करने या एकदम कंघी ना करने से भी बालों पर गलत इफ़ेक्ट पड़ता है, बाल झड़ने लग जाते हैं, जिससे hair growth रुक जाती है। और घर से बाहर जाते समय अपनी त्वचा की तरह बालों को भी धूप से बचाएं। छाता लगाएं या स्कार्फ पहनें अथवा कैप पहनें। अपने बालों को धूप से आपको बचा कर रखना है। विटामिन ए, बी और ई के साथ ही अन्य पोषक तत्व लें। बालों की ग्रोथ के लिए डाइट सबसे ज़्यादा प्रभावी होती है। अच्छी नींद लें या अच्छे स्वास्थ्य की निशानी है। आप स्वस्थ रहेंगे तो hair growth भी अच्छी होगी। हफ्ते में एक बार हेयर मास्क का भी प्रयोग करें। इससे बालों को ज़रूरी पोषक तत्व मिलते हैं जो बालों की अच्छी ग्रोथ के लिए आवश्यक है। मास्क कैसे लगाना है, चलिए मैं आपको ये बताती हूँ। मेथी दानों को रात भर पानी में भिगोकर सुबह उसका पेस्ट बनाएं। इस पेस्ट को बालों पर मेहंदी की तरह लगाएं या फिर आप अंडे के सफ़ेद हिस्से में शहद और केला मिलाकर भी हेयर मास्क तैयार कर सकते हैं। आ, एक और तरीका है, केला मसलकर बालों को मास्क की तरह लगाएं। यह मास्क भी बालों पर जादुई असर दिखाता है। केले का मास्क बहुत ही इफ़ेक्टिव है और केला इजीली हमारे घर में हमें मिल जाता है। तो आप इन तीनों में से कोई भी मास्क लगा सकते हैं। ये आपके बालों के लिए और उसकी ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होगा। एक और आइडिया है करी पत्ता। करी पत्ता को चटनी की तरह पीसकर बालों पर लगाएं। इसके दो फ़ायदे होंगे दोस्तों। इससे बालों की ग्रोथ जल्दी बढ़ती है और जिनके बाल सफ़ेद होने लगे हों वो भी काले हो जाते हैं। तो आप करी पत्ते का पेस्ट भी बनाकर अपने बालों पर लगा सकते हैं।
चलिए जानते हैं कि अब क्या ना करें। रोज़ शैम्पू ना करें। हफ्ते में दो बार बाल धोना काफ़ी है, वो भी किसी माइल्ड या हर्बल शैम्पू से। ज़्यादा शैम्पू से बाल रूखे होते हैं। क्लोरीन या नमक युक्त पानी से बालों को बचाएं। स्विमिंग करें तो कैप ज़रूर लगाएं, यह पानी भी बालों को रूखा बनाता है। बाल झड़ने भी लग जाते हैं कई बार, क्योंकि स्विमिंग वाले पानी में क्लोरीन की मात्रा ज़्यादा होती है। गीले बालों में कंघी कभी ना करें, इससे बालों की जड़ों पर खिंचाव होता है, जो hair growth को प्रभावित करते हैं। स्ट्रेस कभी ना लें। अगर आप तनाव में रहते हैं तो आपके बाल कभी ग्रोथ नहीं करेंगे। बालों को बहुत तेज़ गर्म पानी से कभी ना धोएं। जितना ठंडा आप सहन कर सकते हैं उतने ही ठंडे पानी से धोने की कोशिश करें। अपने बालों को धीरे-धीरे सुखाएं। गीले बालों में ब्रश करके ना सुखाएं। टावल से झटक कर ना सुखाएं। बालों को नॉर्मल हवा में सुखाएं। बाल धोने के बाद टावल से धीरे-धीरे थपथपाकर सुखाएं और हवा में अपने आप सूखने दें। तो दोस्तों, ये तो हुई बात बालों की ग्रोथ अच्छी करने के लिए कि बाल जल्दी कैसे बढ़ें। अगर आपके बाल झड़ रहे हों, पहले से ही आपके बाल झड़ रहे हैं, तो उसे रोकने के सरल घरेलू उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ। आदमी हो या औरत, बाल गिरने की समस्या तो आज कोई हर कोई परेशान है। बालों के झड़ने का एक बहुत बड़ा कारण हमारी आजकल का लाइफ स्टाइल है। कभी-कभी हम लोग अपने बालों की सही तरीके से देखभाल नहीं करते हैं, जिसकी वजह से हमें यह समस्या होती है। आज मैं आपको बालों को झड़ने से रोकने के घरेलू नुस्खे बताने जा रही हूँ। अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा रूसी है तो आप पपीते का पेस्ट बनाकर रोज़ाना 10 से 15 मिनट तक अपने बालों में लगाएं। इससे आपके बालों की झड़ने की समस्या धीरे-धीरे दूर होगी। आप एक कप दूध में या दही में थोड़ा बेसन मिलाकर अपने बालों में रोज़ाना लगाएं। इससे बालों में चमक आएगी और साथ ही बालों के गिरने की दिक्कत भी नहीं होगी। एक चम्मच शहद और एक चम्मच उसमें नींबू का रस मिला लें। इसे अपने बालों में लगाकर आधा घंटे बाद धो लें। इससे भी आपके बालों का गिरना बंद हो जाएगा। हफ्ते में एक बार आप अपने बालों में मेहंदी का इस्तेमाल करें। हो सके तो इसमें अंडा भी मिला लें। इससे बालों को मजबूती मिलेगी, जिससे उनका गिरना कम होगा। इन सभी उपायों में से जो भी उपाय आप इजीली कर सकते हैं, आप उन्हें रोज़ाना करने की आदत डालें। कुछ ही दिनों में आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे। और एक और उपाय है जो बहुत ही कारगर है, नारियल तेल में कपूर मिलाकर रख लें। हफ्ते में दो बार सिर में इस तेल की मसाज करें। आपके बालों में अगर रूसी है, वो रूसी भी ख़त्म होगी और बाल झड़ना भी बंद हो जाएंगे। तो जो उपाय आप इजीली कर सकते हैं वो ही उपाय करें। सभी उपाय बहुत इफ़ेक्टिव हैं दोस्तों, आजमाए हुए हैं और हंड्रेड परसेंट वर्क करते हैं। और कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं।